हेलो स्टूडेंट्स, यदि अभी तक आप लोगों ने छत्तीसगढ़ nursing के फॉर्म फिल नहीं किया है तो स्टूडेंट्स आप यहां पर देख लीजिए, लास्ट डेट आप लोगों की स्टूडेंट्स 28 मई है। जी हाँ स्टूडेंट्स, 28 मई से पहले पहले आप लोगों को स्टूडेंट्स छत्तीसगढ़ nursing के फॉर्म भर देना है और स्टूडेंट्स आपका जो पेपर है वो 24 जून को कंडक्ट कराया जाएगा। तो स्टूडेंट्स फॉर्म कैसे भरना है आप लोगों को, तो स्टूडेंट्स इस फॉर्म को भरने के लिए आपको जो भी डॉक्यूमेंट चाहिए, ठीक है, सारी प्रोसेस हम आपको इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स पहला ऑप्शन है आपका, हम भारत के नागरिक हैं, do you belong to minority, ji students क्या आप अल्पसंख्यक हैं, तो बोले यस बिल्कुल हैं। फिर स्टूडेंट्स आप लोगों का माइनॉरिटी में टाइप्स बताना यदि है तो हेल्थ डिपार्टमेंट है तो उसको बताना है, कैंडिडेट का नाम, father name, mother name, gender, date of birth आपको लगेगी। तो स्टूडेंट्स टेंथ की मार्कशीट, आधार कार्ड, एक फोटो स्टूडेंट्स आपको एक सिग्नेचर यहाँ पर लगेंगे, एज बताना है, कैटेगरी बताना है, तो स्टूडेंट्स कास्ट सर्टिफिकेट भी लगेगा, स्टूडेंट्स आपको मूल निवासी छत्तीसगढ़ का मूल निवासी प्रमाण पत्र भी लगेगा। इसके बाद में स्टूडेंट्स आपको वैवाहिक, आप मैरिड हैं अनमैरिड है वो आपको बताना है, नेशनैलिटी आपको बताना है, छत्तीसगढ़ के निवासी के बारे में बताना है, ईमेल आईडी आपको साथ में लगेगी, मोबाइल नंबर एक लगेगा जो स्टूडेंट्स आपका व्हाट्सअप वाला भी हो, क्योंकि कॉलेज मिलने के बाद में इसी नंबर को आपके व्हाट्सअप में ऐड कर दिया जाता है कॉलेज ग्रुप में। आपको स्टूडेंट्स डिस्ट्रिक्ट डोमिसाइल बताना है कि आप किस शहर में रहने वाले हैं, मकान नंबर, वार्ड नंबर, शहर, जिला, पिन कोड, एग्जाम सिटी आप कौन सी सिलेक्ट करना चाहते हैं, क्या आप स्टूडेंट्स हैंडीकैप्ड वगैरह हैं, डिसेबिलिस्ट हैं, तो स्टूडेंट्स ये आपको बताना है, क्या स्टूडेंट्स आप एक्स सर्विसमैन के फैमिली से बिलोंग करते हैं। ये सारी जानकारी देने के बाद में स्टूडेंट्स आपको I agree पर क्लिक करना है, स्टूडेंट्स आपका फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा। कुछ स्टूडेंट्स इस तरीके से आपको जो है ब्लैंक फॉर्म दिखाई देगा। तो स्टूडेंट्स आपको इसमें फोटो, सिग्नेचर, ठीक है, आपका मूल निवासी, ये सारी जानकारी स्टूडेंट्स आपको फिल करना होगा। तो स्टूडेंट्स ये देखिए लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, syllabus आ चुके हैं, सारे रूल्स और इंस्ट्रक्शन स्टूडेंट्स यहाँ पर आ चुके हैं। तो यदि स्टूडेंट्स आप तैयारी करना चाहते हैं तो स्टूडेंट्स आपके पास में अभी भी एक महीना पूरा है। यदि आप स्टूडेंट्स तैयारी करना चाहते हैं तो सीजी nursing की तैयारी बहुत ही कम फीस में स्टूडेंट्स हमारे कोचिंग के माध्यम से आपको करवा के दी जाएगी, आईएमपी टॉपिक के साथ में। प्लस स्टूडेंट्स आपको पूरा कोर्स सीजी nursing का मिलेगा, जिसमें स्टूडेंट्स आप जब मॉडल क्वेश्चन पेपर लगाएं, टेस्ट सीरीज लगाएं और कहीं भी स्टूडेंट्स यदि आप रुकते हैं किसी भी टॉपिक में तो स्टूडेंट्स आप उसका वीडियो लेक्चर देख के तुरंत क्लियर कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स आपको जो चार घंटे की लाइव क्लासेस दी जाएगी, तो स्टूडेंट्स तीन घंटे की लाइव क्लासेस है, एक घंटे की स्टूडेंट्स आपकी लाइव प्रैक्टिस क्लासेस है, जिसमें स्टूडेंट्स आपको आईएमपी टॉपिक कवर कराए जाएंगे आपके पेपर के लिए। तो सर्वाधिक सिलेक्शन स्टूडेंट्स दो सौ बावन बच्चों का सिलेक्शन विगत वर्षों में स्टूडेंट्स हमारे कोचिंग संस्थान से छत्तीसगढ़ nursing में हुए हैं। यदि आप भी चाहते हैं कि आपका भी सिलेक्शन हो तो स्टूडेंट जरूर कांटेक्ट कीजिएगा मेरे मोबाइल नंबर nine four zero seven three eight four zero four two में, और स्टूडेंट्स आप सारी जानकारी ले सकते हैं कोचिंग की और एक दिन की डेमो क्लास लगाकर देख सकते हैं। क्लासेस पसंद आती है स्टूडेंट्स तो बहुत कम फीस है और स्टूडेंट्स हर बच्चा इस फीस को अफोर्ड कर सकता है, ठीक है, तो जरूर संपर्क कीजिएगा। मिलेंगे फिर ऐसे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.